Hello everyone, welcome to the channel. कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप सब लोग बहुत अच्छे से होंगे। इसकी वीडियो में मैं अपने मॉर्निंग से लेके इवनिंग तक का रूटीन जो है वो आपसे शेयर कर रही हूँ। तो अभी जो है ये मॉर्निंग का समय हो रहा है और अभी ब्रेकफास्ट का टाइम है, तो मैं यहाँ पे ब्रेकफास्ट बनाने जा रही हूँ। तो मैं ब्रेकफास्ट में जो है मैं इडली बना रही हूँ। इसका बैटर जो है मैंने घर पे ही बनाया है और आप देख सकते हैं कि मेरा बैटर जो है कितने अच्छे से फर्मेंट हुआ है। तो अगर आप लोग किसी ठंडी जगह पे रहते हो, कहीं पे भी जहाँ पे ठंड बहुत पड़ती है और आपका जो इडली का बैटर है वो फर्मेंट नहीं होता है, तो आप लोग एक ट्रिक यूज़ कर सकते हैं कि आप जो बैटर है ना उसका बना के, अगर आपके पास ओवन है तो ओवन को पाँच मिनट के लिए चालू कर दीजिए और बैटर को जो है ना आप ओवन में रख दीजिए ओवरनाइट, तो वो बहुत अच्छे से फर्मेंट हो जाएगा। मैं तो ऐसे ही करती हूँ, नहीं तो यहाँ पे जो ठंड है ना अगर आप काउंटर पे रख दोगे तो बैटर जो है फर्मेंट भी नहीं होता। तो यहाँ पे मैंने बैटर में जो है थोड़ा सा नमक मिला लिया है और मोल्ड को जो है ऑयल से ग्रीस कर लिया है और फिर मैं अब इडली का जो बैटर है मोल्ड में डाल के अब इडली को रख दूँगी, कुक हो जाएगी इडली। यहाँ पे जो है स्टोर पे रेडीमेड इडली का बैटर भी मिल जाता है, जैसे कि मैंने आपको अपने ग्रॉसरी, इंडियन ग्रॉसरी स्टोर वाले वीडियो में बताया है, तो मिल जाता है, बट मैं घर पे ही बना लेती हूँ, घर पे ज़्यादा अच्छा इडली का बैटर बन जाता है। और इडली जो है मेरे घर में हफ्ते में दो दिन तो बनी जाती है, क्योंकि मेरे बेटे को बहुत पसंद है इडली। जब तक इडली कुक हो रही है तब तक मैं यहाँ पे चटनी भी बना ले रही हूँ। तो मैं यहाँ पे नारियल और सेंगदाने की चटनी बना रही हूँ। तो उसमें मैंने देखिए यहाँ पे नारियल लिया है, तो मैंने फ्रोजन नारियल लिया है और उसमें मैं सेंगदाना डाल दे रही हूँ। तो अगर आप चाहें तो सेंगदाने का जो छिलका है वो निकाल सकते हैं, मैंने ऐसे ही डाल दिया है। और मैंने उसमें अदरक डाल दिया है, हरी मिर्ची डाल दिया है और नमक डाल के मैं इसको पीस लूँगी मिक्सर में। अब मैं चटनी में जो है तड़का लगा रही हूँ। तो मैंने यहाँ पे सिंपल जीरा, राई और कड़ी पत्ते का तड़का दिया है इसमें चटनी में। तो हमारी चटनी जो है वो रेडी हो चुकी है। इडली भी कुक हो गई है, तो अब वो इडली को चलिए निकाल लेते हैं मोल्ड से। और मैं यहाँ पे आपको दिखा रही हूँ कि इडली जो है देखिए कितनी सॉफ्ट इडली बनी हुई है। तो ये है हम लोग का आज का ब्रेकफास्ट, इडली और चटनी। तो ब्रेकफास्ट वगैरह फिनिश करके मैं यहाँ पे देखिए वैक्यूम कर रही हूँ और मैंने अपना सोफ़ा जो है वो हटा दिया है। तो सोफ़ा इसलिए हटा दिया है क्योंकि अब हम लोग यहाँ पे अपना नया सोफ़ा रखेंगे। तो हम लोग ने एक नया सोफ़ा ऑर्डर किया था ऑनलाइन wayfair से। wayfair यहाँ पे एक शॉप है, तो जो कि वो कल ही आ गया था शाम को, बट हम लोग ने सोचा कि छुट्टी के दिन इसको आराम से हम लोग असेंबल करेंगे क्योंकि फिर इसमें टाइम लगेगा। तो आज जो है ये सैटरडे का दिन है, तो हम लोग इसको असेंबल करने चल रहे हैं अपना सोफ़ा। तो हस्बैंड और मैं दोनों मिलके इसको असेंबल करेंगे। तो हस्बैंड ने जो है इसको अच्छे से पहले सैनिटाइज़ वगैरह कर दिया है बॉक्स को। तो अब मैं इसको ओपन करूँगी और फिर हम लोग इसको असेंबल करेंगे। तो यहाँ पे जो होता है, हम लोग कोई भी फर्नीचर जो है बाय करते हैं ना, तो ऐसे ही वो पूरा मतलब डिसेंबल होके आता है, उसको हम लोग को असेंबल करना पड़ता है, पूरा घर पे खुद से ही करना पड़ता है। कोई भी फर्नीचर आप लोगे तो ऐसे ही अलग-अलग आता है, तो आपको उसको घर पे आने के बाद असेंबल करना पड़ता है। तो अब आप लोग देखिए कि हम लोग की स्ट्रगल, हम लोग इसको कैसे असेंबल करते हैं दोनों।
तो फाइनली हम लोग का जो सोफ़ा है वो असेंबल हो गया है, तो आप देख सकते हैं ऐसा दिख रहा है। तो सोफ़ा असेंबल करने के बाद मैं बाथ वगैरह लेके अब वापस से आ गई हूँ अपने किचन में। तो अब मैं लंच बना रही हूँ। तो लंच में आज मैं सिंपल सा ही लंच बनाऊँगी, दाल चावल और सब्जी और रोटी बनेगी। तो मैं यहाँ पे दाल जो है वॉश करके रख दे रही हूँ कुकर में पकने के लिए। दाल में मैंने नमक और हल्दी डाल के इसको रख दिया है बॉईल करने के लिए। फिर इसके बाद मैं इसमें तड़का लगाऊंगी कुक होने पे। तो यहाँ पे जो है मैं सब्ज़ी बना रही हूँ। तो सब्ज़ी मैं आज लौकी की सब्ज़ी बना रही हूँ। तो उसके लिए मैंने पैन में ऑयल रख दिया है गर्म होने के लिए और फिर मैं उसमें जीरा और राई डाल दे रही हूँ। और जीरा और राई क्रैकल होने के बाद मैंने यहाँ पे लहसुन मिर्ची डाल दिया है, उसको अच्छे से फ्राई कर लेंगे। फिर उसमें मैं ऑनियन डाल दूँगी और उसको भी अच्छे से फ्राई कर लूँगी। तो मैं बहुत ही सिंपल सी लौकी की सब्ज़ी बना रही हूँ, उसमें कोई भी मसाला वगैरह कुछ नहीं डालूँगी, एकदम सिंपल सी सब्ज़ी बनेगी। तो ऑनियन जो है वो फ्राई हो गया है, तो मैं यहाँ पे जो है लौकी मैंने काट के रख ली थी वो डाल दे रही हूँ। यहाँ पे जो मैं सब्ज़ी में उसमें हल्दी और नमक डाल दे रही हूँ और टमाटर काट के भी डाल दूँगी और फिर उसको रख ढक के अच्छे से रख दूँगी कुक होने के लिए। तो यहाँ पे मेरी जो सब्ज़ी है वो कुक हो गई है। ये सिंपल सी ये सब्ज़ी है बट बहुत ही यमी और टेस्टी सब्ज़ी बनती है। तो अब मैं यहाँ पे रोटियाँ जो है वो सेक ले रही हूँ और चावल मैंने कुक कर लिया था। तो लंच जो है मेरा बन चुका है। तो लंच में है आज राइस, दाल, रोटी और सब्ज़ी। तो ये इवनिंग का वक्त है, अब हम लोग थोड़ा सा बाहर जा रहे हैं। तो हम लोग जो है यहाँ पे एक होम डिपो करके बहुत बड़ी सी शॉप है, तो वहाँ पे जा रहे हैं। आप लोगों को भी अपने साथ ले चलती हूँ मैं। तो जो ये होम डिपो है वो अमेरिका की बहुत ही बड़ी शॉप है, जहाँ पे आपको अगर आपको घर बनाना है अपना तो आपको सारा सामान मिलेगा घर से रिलेटेड, सारा कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड, सारे लकड़ी वगैरह जो भी लगते हैं ना उससे सारा सामान वहाँ पे मिलता है। तो हम लोग पहुँच गए होम डिपो। ये मेरे घर के बगल में ही है, पाँच मिनट भी नहीं लगता है गाड़ी से आने में। तो हम लोग को यहाँ पे एज सच कुछ लेना नहीं था, तो हम लोग बस यहाँ पे नर्सरी में आए हैं, होम डिपो की नर्सरी में। तो यहाँ पे नर्सरी जो है अलग से पार्ट है।
तो अभी जो यहाँ पे समर आने वाली है तो गार्डनिंग से रिलेटेड सब यहाँ पे सब सामान जो है देखिए आप आ, आ चुका है। तो हम लोग बस वही देखने आए थे क्या क्या मिल रहा है, अगर कुछ अच्छा मिलता तो हम लोग भी ले लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो सारे छोटे छोटे से पौधे जो हैं, सब सीडलिंग्स जो है मिल रही हैं हर चीज़ की। गोभी की सीडलिंग है, ब्रोकली की, बहुत सारे तरीके की यहाँ पे पौधे जो हैं देखिए आप मिल रहे हैं। तो ये देखिए स्ट्रॉबेरी का पेड़ भी मिल रहा है और उसमें स्ट्रॉबेरी भी फड़ी हुई है बहुत सारी। तो बस यही सब हम लोग को देखना था क्या क्या मिल रहा है। तो आप देखिए यहाँ पे कितने सारे प्लांट्स हैं, फ्लावरिंग प्लांट्स हैं, वेजिटेबल के प्लांट्स हैं, तो सब कुछ मिल रहा है क्योंकि अभी यहाँ पे समर आ रहा है, गार्डनिंग का सीज़न आ रहा है, तो सब सब पेड़ पौधे आ चुके हैं नर्सरी में नए नए। अरे देखिए यहाँ पे बहुत सारे सॉइल जो होते हैं, पॉटिंग मिक्स वगैरह सब मिल रहा है। आज जो है हम लोग सिर्फ होम डिपो के जो है नर्सरी में ही गए थे, जो मेन शॉप है जहाँ पे और भी सामान मिलता है वहाँ पे हम लोग गए नहीं। तो मैं मैं जल्दी जो है होम डिपो पे डिटेल वीडियो बनाने वाली हूँ, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आप मेरा वो वीडियो देख सकें। तो अभी हम लोग यहाँ पे जो है नर्सरी में देख रहे हैं प्लांट्स वगैरह, कुछ पसंद आएगा तो हम लोग लेंगे। तो आप देख रहे हो कि कितने सारे यहाँ पे फ्लावरिंग प्लांट्स, वेजिटेबल के भी प्लांट्स हैं, बहुत सारे तरीके के पेड़ पौधे जो हैं यहाँ पे मिल रहे हैं। और ये सब है जो समर में आप अपने गार्डन में लगा सकते हो, सब डेकोरेशंस वगैरह है, विंड चाइम्स वगैरह सब मिल रहा है यहाँ पे। तो यहाँ पे देखिए बहुत सारे वैरायटी के फूल के और फल के, वेजिटेबल्स के यहाँ पे सीड भी मिल रहे हैं और सब पॉट्स वगैरह भी मिल जाता है यहाँ पे, पेड़ वगैरह सब चीज़ मिल रहा है। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye and take care. Video को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।